चोटाला परिवार यूही नहीं चोदरित देविलाल का परिवार कहा जाता। चोटाला परिवार हार कर सीखने और फिर जीतने के लिए जाना जाता है। गेर कर फिर खड़े होकर खुद को साबित करने का जो जुनून चोदरित देविलाल के परिवार में है वहे आज यहां धरम नगरी कुरुक्षेत्र में भी देखने को मिला। जन्ना एक जन्ता पार्टी के कारिकरताओं में जोश और होंसले का संचार करते हुए कारिकरताओं को लोगसभा चुनाव की हार से सीख लेकर दोबारत जन्ता के बीच जाकर अपनी पार्टी की नीतियों से अवगत करवाने को कहा। श्यार सिंग किरिमच वरिष्ट नेता कुल दीप सिंग मुलतानी युवा नेता बंडित योगेश शर्मा डॉक्टर जस्विंदर खैरा दिलबाग सिंग गुराया रिक्की नंदा सहित कई पदादिकारियों और कारिकरताओं अपने विचार रखे। इस कारिकरता समिलन में बड़ी संक्या में जन्ना एक जन्ता पार्टी के पदादिकारी कारिकरता मौझूद रहे। खबर नमा रेना के लिए डॉक्टर आजे शॉद्वा के रिकोर्ट इसे तक जहां पार्टी कारेकरताओं से आगामी विदान सभा चुनावों के लिए तर्चाबी करी है। जब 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 जन्ता ने परिवर्तन की चाहा रखिया बड़े बदलाव आए है। और आगामी दिनों के अंदर भी आप देखो भी प्रदेश की प्रस्थिति किस परकार से बदलने का काम है। मैं तो यह मानता हूँ कि नायब सेनी की यूटन सरकार है। जिस तरीके से हर रोज मनौरलाल की सरकार के फैसलों पे यूटन लेने का काम है। यह गबराट है। यह इनको दर्शा चुका है कि जन्मत आज इनके विरुद में है। और उस गबराट के अंदर कही न कहीं जल्दबाजी में इस तरह के निरने ले रहे हैं। इनकी पार्टी के स्पीकर ने कल पत्र लिखा है कि स्टेट प्लस फोर के अंदर और विचार करना चाहिए। मगर सरकार का यूटन है। जाहे वो प्रॉपर्टी आइडी की बात है। साथ दिनों से परिवार पेचान पत्र का इंफ्रास्ट्रक्चर ठप पड़ा है। जनता को दिखते आरी। पंचाहिती राज में 5 लाग से पहले 21 लाग किया। 21 लाग में 15 लाग वाला बैनेट है। यूटन सरकार जो बनी है। ये साथ दिखाती है। कि आज जनता का विश्वासी खोचुए। भीस्पी और इनेलों को जो है गठ बंदन हुआ है। ये तो एक सोती संदी साथ गाठ है। और थोड़े दिनों में इसका भी परदावास आजाएगा। ये गठ बंदन भी किसके इशारे पर हुआ है। लविंदर सेंडी जी के परिवार से में कल मिलके आया थे। बड़े मेंती साथी थे। गठना से 24 गंटे पहले पार्टी की बैठक के अंदर इसार मुझूद भी थे। और जो गठना हुई है। ये लॉइन ओर्डर सिचुएशन परदेश की जो है। जमकि सरकारी गनमेन मौके पर मौझूद था उसके बाद दिन दाड़े। इस तरह की गठना हुना साथ दिखाती है। लॉइन ओर फिलियर है। मुझे आद है नाइब शेणी जी परदेश के मुख्यमंत्री बढ़े थे और मुख्यमंत्री बढ़ने गात पहली सबागो संबोधित करते हुए बादुरगट में कहा था। कि जो इस तरह के गुंडा तत्व है वो परदेश छोड़ के बाग जाए। और वो दिन आज का दिन है गुंडा तत्व तो छोड़ के नहीं भागें। बल्कि गुंडा तत्व परदेश में और ज्यादा एक्टिव होगी। कल-कल में तीन गटना उई, मेंदरगड के अंदर तोलगूत पे गोडी चली, सोनिपत में दूदिय के गोडी मारी, पाणिपत में वेपारी की दुखान में गोडी चली, यह दिखाता है कि पुलीस परशाशन पर सरकार का कंट्रोल नहीं है और गुंडा तत्वव पर पुली झाल